Welcome friend, आपके ही अपने YouTube channel dream cric Guru में। आज हम बात करने वाले हैं जो मुकाबला होने वाला है ईस्ट बंगाल क्लब और कालीघाट के क्लब के बीच में आज के दिन का सेकंड मुकाबला। इस मुकाबले के बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे इस वीडियो में, आप वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों, यदि आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन प्रेस कर देना है, जिससे मेरे लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना, वीडियो को लाइक जरूर करना है। तो चलिए सबसे पहले चर्चा करते हैं यहाँ पर ग्राउंड स्टेटस के बारे में। ईडन गार्डन में मुकाबला होने वाला है दोस्तों। पंद्रह टोटल मुकाबले अभी तक इस टूर्नामेंट के खेले जा चुके हैं। इनमें से पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने आठ मुकाबले और सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम ने सात मुकाबले विन कर कर दिए। कल आपने देखा होगा कालीघाट क्लब ने एक सौ पचहत्तर बनाए थे, जिसमें श्रीवत्स गोस्वामी की शानदार हंड्रेड शामिल थी। उसके अलावा लोएस्ट क्लब आपने देखा होगा ईस्ट बंगाल क्लब ने बनाए थे, जो कि आप देख सकते हो सभी स्कोर ये दोनों ही कल बने थे। बात करें यहाँ पर एवरेज स्कोर के बारे में तो दो रन बढ़ा है, एक सौ अड़तीस उनतालीस यहाँ पर एवरेज रहा है। आप देख सकते हो एक सौ बीस और एक सौ बीस से कम आठ बार बने हैं। उसके अलावा एक सौ बीस से बात करें एक सौ, यहाँ पर आप देख सकते हो एक सौ बीस से एक सौ चालीस के बीच में बारह बार बने हैं, एक सौ चालीस से एक सौ पचास मात्र पाँच बार बने हैं और एक सौ पचास से एक सौ साठ तीन बार। उसमें मैंने आपके लिए बताई दिया एक सौ चौवन, एक सौ बावन, उसके अलावा शायद एक सौ पचास रन स्कोर यहाँ पर ऐसा ही बना था। और जो कल बने थे वन सेवेंटी फाइव, वो सिर्फ एक सौ साठ प्लस एक बार बने। यदि बात की जाए पर इनिंग्स में छः विकेट, मतलब छः दशमलव तैंतीस तैंतीस यहाँ पर विकेट गिरे हैं। और वहीं टोटल विकेट के बारे में बात की जाए पंद्रह मैचों में तो पंद्रह मैचों की तीस इनिंग्स में एक सौ नब्बे विकेट यहाँ पर गिरे हैं। अब बात कर लेते हैं ईस्ट बंगाल क्लब की संभावित ग्यारह बैटिंग ऑर्डर और लास्ट परफॉर्मेंस के बारे में। तो आप देख सकते हो श्रीवत्स गोस्वामी शुरुआत के तीन से चार मुकाबलों में ज़्यादा इंपैक्ट नहीं डाल पाए थे, लेकिन लास्ट मैच में इन्होंने फॉर्म में वापसी की है और शानदार शानदार हंड्रेड रन की इनिंग्स खेलकर इन्होंने दिए। उसके बाद अमित अमित आप देख रहे होंगे यहाँ पर गेंदबाजी भी कर रहे हैं दोस्तों और बल्लेबाजी भी कर रहे हैं। गेंदबाजी में ज़्यादा सफलता नहीं मिली, लेकिन बल्लेबाजी में एक मैच में अड़सठ रन, इसमें इन्होंने इम्पैक्ट अपना दिखाया था। उसके अलावा बात की जाए खेरिया के बारे में, खेरिया ने सोलह रन बनाए, चार रन बनाए, अठारह रन, चौबीस, मतलब इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया। दोस्तों दोनों टीमों के बारे में एक खास बात है, ये दोनों टीमें लगभग अपने जो टॉप फोर हैं वो उनमें ज़्यादा चेंजेस नहीं किया है। जी हाँ दोस्तों, टॉप फोर हैं उसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं किया, थोड़ी स्टेबिलिटी इन दोनों टीमों में है क्योंकि बैटिंग दोनों की ही मजबूत है। चलिए बात करते हैं नैंडी के बारे में। तो नैंडी जो कि अपनी टीम के कैप्टन है, ज़्यादा कुछ अभी तक नहीं कर पाए, इंपैक्ट नहीं डाल पाए, सिर्फ एक मुकाबले को छोड़ दिया जाए। आप देख सकते हो सिर्फ एक मुकाबले में उन्होंने पचपन रन और एक विकेट चटकाया। उसके अलावा इन्होंने इतना अच्छा परफॉर्मेंस कर कर लास्ट के मैचों में कुछ में नहीं दिया। भाई मंडल के बारे में बात की जाए, सियान मंडल आपके लिए यहाँ पर देख सकते हो, सिर्फ एक मैच में इन्होंने बावन बनाए, उसके अलावा लगभग इनकी तीन से चार इनिंग्स में फेलुअर रहा है। आहूजा जो कि विकेट कीपर सेक्शन में नजर आ जाएंगे, इन्होंने भी ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए, लास्ट मैच में तो एक खाता भी नहीं खोल पाए। बात करें यहाँ पर कनिष्क सेठ के बारे में, तो कनिष्क सेठ को आप देख सकते हो लास्ट मैच में दस रन बनाए, लेकिन कोई विकेट नहीं ला नहीं मिला, मैं टाइप करना भूल गया, और सत्ताईस रन इन्होंने अपने तीन ओवरों में दिए। उसके अलावा सुजीत कुमार यादव को तीन विकेट मिले। अच्छी गेंदबाजी की, लेकिन इससे पहले इतनी अच्छी गेंदबाजी इन्होंने नहीं की थी। आप देख सकते हो तीन मुकाबले खेले थे और इनमें इन्हें कोई भी विकेट नहीं मिला था। उसके अलावा आकाश पांडे ने दो विकेट चटका, उससे पहले विकेट नहीं मिला, उससे पहले इन्हें दो विकेट मिले। थोड़ा हिट एंड मिस वाला प्लेयर रहा है। दोस्तों यदि बात की जाए मुकेश कुमार के बारे में, सबसे इंपॉर्टेंट गेंदबाज हो जाते हैं दोस्तों इनकी टीम की ओर से, आप यहाँ पर देख सकते हो। लास्ट मैच में हालांकि विकेट नहीं मिला, उससे पहले दो विकेट मिले, एक विकेट मिला, तीन विकेट मिला, मतलब टोटल अभी तक ये छह विकेट निकाल चुके हैं अपने खेले गए तीन से चार मुकाबलों में। अभिजीत भगत को खिलाया गया था, लेकिन लास्ट मैच में ना तो इनकी बल्लेबाजी आई ना बॉलर, और लास्ट डाउन पर इन्हें सेटिंग किया गया था। यदि इन्हें प्रमोट किया जाएगा, जी हाँ दोस्तों, या मेरे पास ऐसी कोई न्यूज़ आएगी तो आपके लिए टेलीग्राम पर वो मिल जाएगी। आप टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, लिंक आपको टेलीग्राम के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, क्योंकि आफ्टर टॉस मैं टेलीग्राम पर ही अपडेट करता हूं। वहीं बात की जाए कालीघाट क्लब के बारे में, तो उनके जोयजीत बसु आपके लिए ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मैच में दोस्तों ये सस्ते में आउट हो गए थे, सभी इनकी टीम ही पूरी सस्ते में सिमट गई थी बोसे के साथ। बोसे भी ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए थे और जोयजीत बसु भी कुछ नहीं कर पाए। बात करें सुदीप चटर्जी, जो कि इनकी दोस्तों आप देख सकते हो लगातार तीन इनिंग्स बहुत शानदार खेली। होता है बल्लेबाजियों के साथ लगातार तीन चार इनिंग्स यदि अच्छी खेलता है तो एक फेल्यूर, एक या दो फेल्यूर जरूर आते हैं। इस मैच में देखेंगे दोस्तों कि इनका फेल्यूर आता है या सक्सेस आता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर एक रन बनाया लास्ट मैच में। वहीं शुभम चट शुभम चटर्जी के बारे में बात करें तो इनके लगातार सक्सेस आ रहा है, शायद इनका भी एक फेल्यूर आने वाला है। दोस्तों आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो जाते हैं, आप ग्रैंड लीग में इन्हें अपना कैप्टन और वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। स्मॉल लीग की कंफर्म कैप्टन वाइस कैप्टन हम आपको यहाँ पर बता देंगे। उसके अलावा बात की जाए यहाँ पर दत्ता को लास्ट मैच में प्रीतम दत्ता, याद रखिएगा प्रीतम दत्ता है, लास्ट मैच में इन्हें मौका दिया गया था लेकिन ये ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए। आप यहाँ पर देख सकते हो सात रन सॉरी पंद्रह रन बना पाए। उसके अलावा शुभम सरकार सात रन एक विकेट, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। लास्ट का ही मैच हुआ था, इसमें इन्होंने थोड़ा एवरेज परफॉर्मेंस कर कर दिया था, लेकिन उससे पहले आप इनके लगातार फेलियर देख सकते हो। आमिर घानी एक मैच में प्रमोट किया, लेकिन बाद में उसके बाद इन्हें इसी नंबर पर बल, बल्लेबाजी कराई गई। हालांकि एक विकेट जरूर इन्होंने निकाला। परमानिक को लास्ट के दो मैचों से विकेट नहीं मिले, ये थोड़ा चिंता का विषय है, लेकिन गेंदबाज अच्छे हैं दोस्तों और बल्लेबाजी भी थोड़ी ठीक ठाक कर लेते। उसके अलावा मिथिलेश दास, आप देख सकते हो लगातार इनके फेल्यूर चल रहे हैं। वहीं बात करें कुलिया को, कुलिया को अमित कुलिया को लास्ट मैच में खिलाया गया, दो विकेट निकाले। उससे पहले इन्होंने एक विकेट निकाला, तो इनकी टीम से अमित कुलिया और सौरभ मंडल आपके लिए दोनों ही डेथ ओवर में भी गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे और गेंदबाजी भी अच्छी करते हैं, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। यहाँ से यदि कोई चेंजेस होगा, कोई नया प्लेयर आएगा, प्रीतम चक्रवर्ती या सत्याकी दत्ता, तो आपके लिए टेलीग्राम पर अपडेट कर दिया जाएगा। लिंक आपको टेलीग्राम के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों आप टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, क्योंकि आफ्टर टॉस जो भी मेरे पास इन्फॉर्मेशन आती है टेलीग्राम पर ही मैं आपके लिए प्रोवाइड कराता हूं। सीमित स्पॉट है, आप जुड़ जाइए, उसके बाद चार्जेबल हो जाएगा टेलीग्राम, तो अभी आप जुड़ सकते हो दोस्तों, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आफ्टर टॉस। और दोस्तों बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड कराता रहता हूं। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर हमारी ड्रीम इलेवन टीम के बारे में। लेकिन दोस्तों यदि आप मेरे मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक करना चाहते हो तो लाइक कर दीजिएगा।
बिल्कुल फ्री में कर सकते हो दोस्तों, लाइक करने के आपके पास बिल्कुल पैसे नहीं लगते, दिल खोलकर लाइक करिएगा। बात करें यहाँ पर आपके लिए श्रीवत गोस्वामी ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मैच में सौ रन की इनिंग्स भी खेल कर आ रहे हैं, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर ये हो जाते हैं और कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। आहूजा और भोसे भी आपके लिए अच्छा ऑप्शन है, लेकिन दोस्तों इनसे अच्छा ऑप्शन सुदीप चटर्जी है जो कि लगातार सक्सेस चल रहे हैं। यदि लास्ट इनका मैच निकाल दिया जाए उसमें सिर्फ फेल हुए थे, आपके लिए नंबर चार पर बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। बोसे आपके लिए ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे, लेकिन बोसे ने इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया, तो मैं यहाँ पर सुदीप चटर्जी को अपनी टीम में ट्राई करूंगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर बल्लेबाजी सेक्शन में। दोस्तों आपके लिए ये वीडियो कोई नहीं बनाएगा क्योंकि मेहनत बहुत लगती है, जाहिर सी बात है जहाँ मेहनत लगती है वहाँ यूट्यूबर भी वीडियो नहीं बनाते। अब आपके पास यहाँ से ऑप्शन है दोस्तों शेखर मंडल। शेखर मंडल आपके लिए ठीक ठाक ऑप्शन यहाँ पर हो जाता है। श्यान मंडल नंबर चार पर ये बल्लेबाजी करेगा और दोस्तों ठीक ठाक ये बल्लेबाजी करता है। प्रीतम दत्ता आपके लिए टॉप ऑर्डर में ही बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मैच इन्हें खिलाया गया था, इससे पहले नहीं खिलाया गया दोस्तों। पंद्रह रन इन्होंने मात्र बनाए थे। यदि आप इनके स्टेटस चेक करना चाहते हो तो वीडियो को पीछे जरूर देखिएगा, स्किप मत करिएगा। यदि आपको जीतना है तो वीडियो को स्किप मत करिएगा। यदि आप स्किप करोगे नुकसान आपका होगा, मेरा कुछ नहीं जाएगा, नुकसान आपका होगा। यदि आप वास्तव में एक इन्वेस्टर हो और आप स्किप नहीं करते तो आप बिल्कुल डेफिनेटली जीतोगे, क्योंकि आपके लिए मैं इन्फॉर्मेशन ऐसी प्रोवाइड कराता हूं। उसके अलावा खेरिया आपके लिए ठीक ठाक ऑप्शन हो जाता है। इनके बैटिंग ऑर्डर के बारे में मैं बता देता हूं। लास्ट मैच में इन्होंने तीन नंबर पर बल्लेबाजी की थी, संभवतः टॉप ऑर्डर में ही इस मैच में ही बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। परफॉर्मेंस आप इनका जाकर देख सकते हो। उसके अलावा आपके पास यहाँ से बात करें शुभम चटर्जी, इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया और दोस्तों स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है आपके लिए। आप ग्रैंड लीग में या स्मॉल लीग में अपने कैप्टन वाइस कैप्टन भी इन्हें ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा भगत हैं, भगत ने इतना ज़्यादा कुछ नहीं किया। बासु आपके लिए यहाँ पर थोड़ा ठीक ठाक ऑप्शन हो जाते हैं, आप यहाँ पर जोजित बासु को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, आपके लिए ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। अब दोस्तों हमें एक बल्लेबाज यहाँ पर लेना है, आपके लिए मैंने ऑप्शन यहाँ से बासु स्मॉल लीग के लिए मैं बढ़िया ऑप्शन बता देता हूँ, बासु हैं। उसके अलावा आपके पास यहाँ पर हैं दोस्तों शेखर मंडोल हैं, आप इन्हें ट्राई कर सकते हो या जोजित बासु को ट्राई कर सकते हो या प्रीतम दत्ता को। ये तीन ऑप्शन आपके लिए बेस्ट है। मैं यहाँ पर मंडोल को ट्राई कर रहा हूँ, आप यदि बासु को ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। मंडोल भी आपके लिए टॉप ऑर्डर में तीन से चार नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। जोजित बासु आपके लिए ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे, तो आप अपने अकॉर्डिंग ट्राई कर सकते हो। मैं फिलहाल की स्थिति में नहीं अपनी टीम में ले रहा हूँ। अब बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की, लेकिन उससे पहले दोस्तों आपके लिए मैं यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, यदि आप हाई इन्वेस्टर हो और आप अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करते हो तो आप माई फैब इलेवन जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। लिंक इसकी डिस्क्रिप्शन में आपके लिए मिल जाएगी, आप वहां जाकर डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड कर कर आपके लिए Raj one two three code डालना है। अब इस पर खेलने के लिए मैं क्यों रिकमेंड करता हूं, लो एंट्री फीस, उसका आप यहां पर एग्जांपल भी देख सकते हो। बावन बहत्तर आपको सत्तावन सौ पचास रुपये में मिलेगी दोस्तों ड्रीम इलेवन पर। इस ज्वाइन करने से ही पहले पाँच सौ रुपये आपने जीत लिए। उसके अलावा सत्ताईस चालीस दस पचपन, ऐसी कोई सी भी लीग नहीं है इसमें दोस्तों आपके लिए यहाँ पर छूट ना मिले। तो एक बार जरूर आप ये ट्राई कर कर देखिए। Low entry fees, credit issue आपके लिए फेस नहीं करना पड़ेगा, एक से दो मिनट में बैंक विड्रॉ मिल जाएगा। उसके अलावा दोस्तों लो कंपटीशन, इससे कम कंपटीशन कहीं नहीं है आपके लिए। यदि आप इस पर ज्वाइन करोगे तो आप 75 परसेंट से 85 परसेंट तक अपने मुकाबले जीतोगे। 100 परसेंट में किसी की गारंटी नहीं ले सकता क्योंकि ऐसा नहीं है, और जो भी 100 परसेंट गारंटी लेता है दोस्तों वो आपके लिए बेवकूफ़ बनाता है। तो आप एक बार जरूर से ट्राई करिएगा। इसकी टीम का डायरेक्ट फाइनल प्रीव्यू हमारे Telegram channel पर मैं प्रोवाइड आपके लिए कर दूंगा। ऑलराउंडर सेक्शन के बारे में बात करें, सबसे पहले सरकार के बारे में बात कर लेते हैं। यदि सरकार का लास्ट मैच निकाल दिया जाए तो उससे पहले इनके लगभग सभी मैच फेल्यूर आए थे। और बात करें यहाँ पर दुत्ता को तो लास्ट मैच खिलाया ही नहीं गया था। यहाँ पर आपके लिए अमित शानदार यहाँ पर ऑप्शन हो जाता है। आपके लिए टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करेगा, लगभग ओपन करने के लिए ही आएगा। उसके अलावा एक से दो ओवर गेंदबाजी भी कर करे देने वाला है। तो आप बिल्कुल इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो या अपने अकॉर्डिंग दोस्तों वीडियो देखकर आप भी समझ सकते हो, लास्ट रिकॉर्ड देखकर भी। नेंडी आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो जाता है। लगभग लास्ट मैच में नंबर चार पर बल्लेबाजी की थी तो चार या पाँच पर बल्लेबाजी करेगा। उसके अलावा तीन से चार ओवर ये अपनी फेंक कर देगा। तो आपके लिए ये दोनों तो बिल्कुल मस्ट पिक ऑप्शन है। अब आपके लिए यहाँ पर ऑप्शनल ऑप्शन मैं बता देता हूँ। आमिर घानी यदि प्रमोट नहीं किया तो नंबर सात पर ही बल्लेबाजी करेगा। परमानिक आप एज अ बॉलर ट्राई करिएगा, बल्लेबाजी इन्होंने इतनी अच्छी नहीं की, बॉलिंग में जरूर चार ओवर करेगा और लगभग डेथ ओवर में भी अपनी गेंदबाजी ये कर सकता है। और यहाँ पर इनके बारे में मैंने सरकार के बारे में आपके लिए बता ही दिया है। ये दोस्तों आपके लिए यहाँ पर छः नंबर पर बल्लेबाजी करेगा और उसके अलावा गेंदबाजी लगभग अपनी ये कर सकता है। अब आप अपने अकॉर्डिंग ट्राई कर सकते हो। मैं यहाँ पर परमानिक को अपनी टीम में ट्राई करूंगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर आपके लिए बॉलिंग सेक्शन की। Mahesh Kumar one of the best option है, तो बिल्कुल डेफिनेटली मैंने अपनी टीम में ट्राई करूंगा। मंडोल इन्होंने भी पूरे टूर्नामेंट में अच्छी गेंदबाजी की है, तो बिल्कुल डेफिनेटली मैंने ये भी ट्राई करूंगा। दोस्तों आप इनकी रिकॉर्ड देखना चाहते हो तो थोड़े वीडियो को लास्ट में जाइए, यदि आपने स्किप नहीं किया तो देख लिया होगा, लास्ट में जाइए इनका रिकॉर्ड जरूर देखिएगा। उसके अलावा पांडे आपके लिए ठीक ठाक ऑप्शन हो जाता है। यहाँ पर सेठ और सबसे मजबूत ऑप्शन आता है दोस्तों इनके बाद तो वो सेठ है, तो आप यहाँ पर सेठ को ट्राई कर सकते हो। और यहाँ पर कुलिया ने लास्ट मैच में दो विकेट जरूर निकाले थे, उससे पहले एक विकेट निकाला था, तो आपके लिए ये भी ठीक ठाक ऑप्शन हो जाता है। यदि आप कुछ एक्स्ट्रा करना चाहते हो तो बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। फिलहाल की स्थिति में दोस्तों मैं यहाँ पर सेठ को ही ट्राई करूंगा, आप चाहो तो पांडे को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की, जो कि इस मैच का सबसे टफ सेक्शन रहने वाला है। टफ सेक्शन क्यों रहने वाला है? क्योंकि शिवज गोस्वामी और सुदीप चटर्जी ये दोनों ऑप्शन हो जाते हैं। उसके अलावा शुभम चटर्जी और नेंडी और दोस्तों अमित, ये दोनों भी शानदार कैंडिडेट आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए हो जाते हैं। तो आप अपने हिसाब से दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट कर सकती हो, या आप दोस्तों जो मैं बनाऊं आपके लिए टेलीग्राम पर फाइनल कैप्टन के वाइस कैप्टन वो भी आप ट्राई कर सकते हो। अभी के लिए मैंने ऑप्शन आपके लिए अवेलेबल करा दिए हैं, ये चार ऑप्शन मेरे बेस्ट हैं अभी। और दोस्तों फाइनल जो भी कैप्टन वाइस कैप्टन आएंगे वो आपके लिए टेलीग्राम पर मैं प्रोवाइड कराऊंगा। इन चार ऑप्शन के साथ आप दोस्तों ग्रैंड लीग खेल सकते हो। और ग्रैंड लीग आप कहाँ खेलेगा, माई फैब इलेवन या BatBALL11 की, दोनों की ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां जाके ज्वाइन कर सकते हो। दोस्तों यदि वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।